तो यहाँ पे आप देख सकते हो कोई भी बेस नहीं है, सिर्फ़ tweeter है। hello friends, aaj kis video mein ham किसी भी छोटे speaker को कैसे tweeter में बदला जा सके उसके बारे में बात करेंगे। ऐसा भी आप लोगों को सिचुएशन हुआ होगा कि आपका tweeter खराब हो गया है और नया खरीदने के लिए आपको बहुत दूर जाना पड़ेगा, तो उस केस में आप किसी भी speaker को tweeter जैसा बना सकते हो। तो आज की इस वीडियो में इसके बारे में जानेंगे। जैसा कि यहाँ पे फोर इंचेस का speaker है, ये नॉर्मल speaker है, ना कि ऊपर। ऊपर पे भी आप बना सकते हो, लेकिन छोटा होना चाहिए, फोर इंच से नीचे होना चाहिए। और फोर इंच होगा तो ऐसा पेपर वाला चाहिए, ना कि ऊपर वाला। ऊपर वाला होगा तो आपका उतना tweeter का जो चिकचिकनेस ऐसा नहीं आएगा। और अगर छोटा वाला, जैसा कि ये ढाई इंच का है शायद, तो ये अगर होगा इस पे भी आप tweeter बना सकते हो। वैसे ये ऊपर है, आप देख सकते हो, ये जो मोटा बीट वाला हिस्सा है, ये अगर इसका अंदर रहा तो ये ऊपर होगा, तब इस पे उतना अच्छी तरीके से काम नहीं कर पाएगा जैसा इसमें काम करेगा। वैसे इस छोटे में आपका काम हो सकता है, कोई भी दिक्कत नहीं है। बेसिकली जो फोर इंचेस का tweeter है कुछ ऐसा दिखता है और इस साइड इसका सील्ड रहता है। तो इसके पीछे कारण है क्योंकि इस पे ऐसा नहीं है, तो speaker में छेद रहता है और tweeter में ये सील्ड रहता है। इसका मेन जो काम है इस साइड का सील रहने का, कि आप अगर एक बॉक्स पर एक ऊपर लगा रहे हो और एक tweeter लगा रहे हो तो tweeter नॉर्मली कम वाट का होता है, और जब बेस वहां पे खेलेगा तो क्या होता है कि उसका जो एयर का प्रेशर है वो इस पेपर पर पड़ता है। तो उस केस में क्या होता है, पेपर अप एंड डाउन होता रहता है, तो तब यहाँ पे tweeter का क्वालिटी भी अच्छा नहीं होता, मतलब साउंड क्वालिटी अच्छा नहीं होता और बेस का भी साउंड क्वालिटी अच्छा नहीं आता। तो इस केस में आप अगर इस tweeter का यूज करेंगे, मतलब इसको tweeter जैसा यूज करेंगे, तो आपको थोड़ा सा परफॉर्मेंस में कमी मिल सकता है। जैसा कि इस साइड इसमें सील है तो इस केस में आपको बेहतर एक्सपीरियंस मिलता है, लेकिन tweeter के मामले में, मतलब tweeter साउंड के मामले में थोड़ा बहुत ही आपको एक्सपीरियंस खराब हो सकता है। लेकिन हाँ, यहाँ पे बहुत अच्छी तरीके से काम करता है और आप जरूर ट्राई करना। कुछ ज्यादा कुछ नहीं चाहिए, सिर्फ 4.7 एम एफ डी का एक कैपेसिटर चाहिए। चाहे तो आप 1 एम एफ डी का कैपेसिटर भी यूज कर सकते हो आपका साइज के हिसाब से। अगर बड़ा speaker है, जैसा कि ये अगर 4 इंचेस का है तो इसमें आप 4.7 लगाइए, अगर छोटा है तो 1 एम एफ डी लगाइए।
आपके पास अगर ऐसा पीएफ होगा जो कि 105 400 साढ़े चार सौ वोल्ट का है 450 वोल्ट, तो ये काफी पावरफुल tweeter अगर आप बनाना चाहते हो तो उसके अगर आपका amplifier काफी पावरफुल है, जैसे कि फाइव टू डबल जीरो हुआ तो उस केस में, या फिर सेवन टू नाइन फोर हुआ तो उस केस में आप 105 लगाइए, कोई भी स्पीकर के साथ आपका tweeter जैसा चलेगा। तो मैं एक डेमो ऑब्वियसली आप लोगों को दूंगा कैसे आपको ये करना है। जैसा कि ये tweeter में पहले से ही लगा हुआ है four point seven M F D fifty volt, तो इस पे आप फोर पॉइंट सेवन भी लगा सकते हो। वैसे ये खराब है, नहीं तो आप लोगों को चला के दिखा, लेकिन इस पे कैसा साउंड होता है ऑब्वियसली मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। तो चलिए, और यहाँ पे भी कैसा साउंड होता है वो भी दिखाऊंगा। वैसे यहाँ पे वन एम एफ डी मैंने लगाया, दिख रहा है, ओके, तो वन एम एफ डी मैंने लगाया। तो चलिए एक साउंड टेस्ट कर लेते हैं कैसा साउंड आता है। तो चलिए मैं यहाँ पे कैपेसिटर को लगा लेता हूँ और उसके बाद आप लोगों को साउंड टेस्ट करके दिखाऊंगा। तो एक काम कैसे करते हैं, बेसिकली जो tweeter होता है उस पे हाई फ्रिक्वेंसी को भेजा जाता है, जिसमें पीक्स, जो स्पीकर है उसका पेपर का मूवमेंट कम होता है, एकदम हल्का आप आंखों से नहीं पता कर सकते और वो काफी तेज वाइब्रेट होता है। तो उस पे ही यहाँ पे tweeter का साउंड आता है। और एक कैपेसिटर इसको मदद करता है कि यहाँ पे सिर्फ हाई फ्रिक्वेंसी जाए, ना कि लो फ्रिक्वेंसी। तो इस तरीके से काम करेगा और ये tweeter जैसा चलेगा। तो चलिए मैं amplifier का सेटअप कर लेता हूँ, उसके बाद चलाते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे पूरा सेटअप कर चुका हूँ और पावर ऑन करते हैं अभी। उसके बाद हम सॉन्ग प्ले करेंगे और यहाँ पे आप लोगों को दिखाएंगे।
इसका तो टेस्ट हो गया, तो ये सही तरीके से काम कर रहा है। तो अगर मेरा एकदम छोटा सा स्पीकर और इस पे मेरा वन एम एफ डी का कैपेसिटर, तो इसमें और इसमें कोई डिफरेंस नहीं है। ये नॉन पोलराइज है और ये पोलराइज है। नॉन पोलराइज का कारण आप अगर बड़ा amplifier पर चलाएंगे तो ये बास्ट नहीं होगा और ये बास्ट हो जाएगा। तो चलिए यहाँ पे इसको सॉन्ग प्ले करते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो ये भी चल रहा है, कोई भी दिक्कत नहीं है। तो चलिए अभी वीडियो को करते हैं बंद।